हेलो गाइस, आज हम बनाने जा रहे हैं चिक्की यानी गुड़ पट्टी। बहुत ही बढ़िया और इजी रेसिपी है, एकदम मार्केट की तरह हमारी चिक्की बन करके तैयार होगी। गुड़ और मूंगफली को यूज़ करके हम इस चिक्की को बनाएंगे, तो आप पूरा वीडियो वॉच करिएगा और इस तरीके से चिक्की बना करके ट्राई ज़रूर करिएगा। एक पैन रख देंगे गरम होने के लिए, फ्लेम मीडियम रखेंगे। जैसे ही हमारा पैन गरम हो जाएगा ऐड करेंगे इसमें मूंगफली के दाने। मैंने यहाँ पर ढाई सौ ग्राम मूंगफली यानी सेंग दाना लिया हुआ है। अच्छे से मिक्स करते हुए अलट पलट करते हुए चार से पाँच मिनट तक रोस्ट कर लेंगे। बहुत ज़्यादा कलर नहीं चेंज करना हमें मूंगफली का। जैसे ही हल्का सा क्रिस्प आ जाएगा और छिलके इसके उतरने लगेंगे ना, तो इस तरीके से आप हाथ से चेक कर लीजिएगा। जब आप प्रेस करेंगे और छिलका उतर जाएगा तो समझिए कि मूंगफली हमारी तैयार हो गई है। फ्लेम को ऑफ करेंगे और मूंगफली को रख देंगे दस मिनट ठंडा होने के लिए। उसके बाद इसको इसी तरीके से प्रेस करते हुए सारा छिलका उतार करके हम साफ कर लेंगे। वापस उसी पैन को रखा है मैंने और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल। फ्लेम लो रखेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे गुड़। मैंने यहाँ पर ढाई सौ ग्राम गुड़ लिया हुआ है क्योंकि हमने ढाई सौ ग्राम मूंगफली लिया हुआ था। तो आप यहाँ पर मात्रा बराबर रख सकते हो या फिर कम ज़्यादा कर सकते हो। जैसे जैसे गुड़ नीचे से पिघलना शुरू हो जाएगा ना, तो कुछ इस तरीके से गुड़ हो जाएगा। तो अब हम इसको कलछी से अलट पलट करते हुए अच्छी तरह से पका लेंगे। चाशनी को रेडी करने में हमें चार से पाँच मिनट का समय लगेगा। फ्लेम लो रखेंगे ताकि चाशनी आराम से अच्छे से पक सके। काफ़ी बबल्स आ रहे हैं और कलर भी चेंज हो रहा है। जैसे जैसे चाशनी पकती जाएगी ना, वैसे वैसे कलर चेंज होता जाएगा। तो थोड़ी देर बाद कुछ इस कलर की हमारी चाशनी हो गई है। तो अब चेक कर लेते हैं कि चाशनी हमारी रेडी हुई है कि नहीं। एक बाउल में पानी लेंगे और थोड़ा सा उसमें चाशनी को टपका लेंगे। ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ठंडा हो जाएगा तो इसका और ज़्यादा कलर जो है डार्क हो जाता है। उसके बाद पानी से निकालेंगे। इस तरीके से तोड़ करके चेक करेंगे। अगर बहुत ही आसानी से टूट जाती है, हाथ में चिपकती नहीं है, तो समझिए कि चाशनी तैयार है। चलेंगे हम वापस चाशनी की तरफ और इसमें हम डालेंगे मूंगफली जो हमने रोस्ट किया था ना, उसको मैंने साफ़ कर लिया है। इस तरीके से आप साफ़ करके तैयार करिएगा। मूंगफली को दो भाग में डिवाइड कर लीजिएगा। अब हमें बहुत ही जल्दी फटाफट अपना हाथ चलाना है क्योंकि गुड़ की चाशनी जल्दी से जमने लगती है। तो अच्छी तरह से फटाफट हम मिक्स करेंगे। तो ये देखिए बढ़िया से मिक्स हो गई है, इसमें तार बंध रही है, तो मतलब हमारी बढ़िया सी चिक्की बनने के लिए एकदम तैयार है। अब हम इसे फैलाएंगे। फैलाने के लिए आप कोई भी बर्तन ले लीजिए या फिर कोई ट्रे ले लीजिए। मैंने यहाँ पर एक थाली लिया हुआ है और उसको उल्टा करके उस पर जो है ना थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल लगा लिया है। सारा मिश्रण हम थाली पे डालेंगे।
अपने हाथ में थोड़ा सा पानी लगाएंगे और फिर चम्मच से हम सारा मिश्रण निकाल लेंगे। पानी लगाते हुए हम अच्छे से प्रेस करेंगे, क्योंकि अगर हम पानी नहीं लगाएंगे तो हमारे हाथ में चिपकेगा और गर्म भी लगेगा, तो इसलिए पानी लगाइएगा ज़रूर। और अगर आप इस तरीके से नहीं कर सकते हो तो आप बेलन में थोड़ा सा घी या फिर रिफाइंड ऑयल लगा करके अच्छे से प्रेस करते हुए इसको इस तरीके से बड़ा कर सकते हो। मैंने इसको अपने हाथ से प्रेस करते हुए इतना बड़ा करके रेडी किया है। तो अब आप इसे थोड़ी देर ठंडा होने के लिए रख दीजिए, लगभग तीस मिनट। उसके बाद हम इसे कट करेंगे। आप कोई भी तेज़ धार वाली चाकू ले लीजिए और उससे अपने मनपसंद डिजाइन में कट कर लीजिएगा। तो एक तरफ से मैंने इसको कट कर लिया है। अब हम इसे घुमा करके दूसरी तरफ से भी कट कर लेंगे। मैं इसे चार कोने का नॉर्मल chikki कट कर रही हूँ। इसका कलर आप देख पा रहे होंगे, बहुत ही बढ़िया कलर दिख रहा है। एकदम मार्केट की तरह हमारी chikki बन करके तैयार हुई है। अब कोई भी आप इस तरीके की कलछी ले लीजिए और उसको नीचे से डाल करके थोड़ा सा ऊपर उठा दीजिए, सारी chikki आपकी उठ जाएगी। तो यहाँ पे देखिए जो किनारे के है वो जो है छोटे छोटे पीस में निकला है और जो बड़ा हमने कट किया था वो बड़े पीस में निकला है। कुछ इस तरीके से chikki हमारी लगभग तीस मिनट बाद निकल करके तैयार हो जाएगी। आप इस तरीके से chikki बनाइएगा और फिर फटाफट निकाल करके रखिएगा। आप इसे काफ़ी टाइम तक स्टोर करके रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती। जब आपको खाने का मन हो आप इसे बना सकते हैं। वैसे अक्सर chikki को सर्दियों के मौसम में ही बनाया जाता है। तो ये देखिए बहुत बढ़िया chikki बनी हुई है, टूट बहुत जल्दी आसानी से एकदम जा रही है और बिल्कुल भी हाथ में चिपक नहीं रही है। खाते समय दांत में भी बिल्कुल भी नहीं चिपकेगी। गाइस आज की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं यूट्यूब पे तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, फेसबुक पे देख रहे हैं तो तारा कुशवाहा फेसबुक पेज को फॉलो कीजिएगा ताकि ऐसी ही नई नई रेसिपी आपको मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। Bye guys.